ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रु सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर्मेंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशीफल यह राशीफल एक जुलाई 2022 शुक्रवार का दिन है आसार महा के शुक्लपक्ष की डुटियाति थी है इस दिन भगवान श्री जगनात जी की रत यात्रा का उत्सव मनाय जाता है स्री जगनात पूरी में भगवान श्री जगनात जी की भव रत यात्रा इसी दिन निकलती है तो आपको और आपके पूरे परिवार को रत यात्रा महापर्व की बहुत बहुत शुपकामनाई और बधाईया पुश्य नक्षत्र इस दिन रहेगा तथा करकर आख्षी में चंद्रमा बिराजित रहेगे गुप्त नवरात्री का दूसरा दिन रहेगा दिशासूल के अगर हम बात करें तो पश्चिम दिशा में रहेंगे इसलिए पश्चिम दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारण वस पश्चिम दिशा की यात्रा करना बहुत ज़ादा अवश्यक हो तो दही अत्वा जव खा करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह साड़े दस बजे से शुरू हो करके दो पहर बारा बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुब्या मांगलिक का रिक्रम आपको संपन नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जोकी मिथुन राशी में वहीं चंद्रमा करक राशी में मंगल ग्रह मेश राशी में बुद्ध ग्रह व्रशब राशी में देव ग्रु व्रहसपती जोकी मीन राशी में शुक्र ग्रह व्रशव राशी में शनिदेव कुम्ब राशी में राहू ग्रह मेस राशी में तथा केतु ग्रह तुला राशी में विराजीत रहेंगे इस दैनिक ग्रह गोचर के अनुसार मेश मिठुन सिंग तुला धनु एवं कुम्ब ये छे राशियां सबसेदिक भागिशाली रहने वाली है दिन इनके लिए नाप्रत सिद्ध होगा धनलाप के सांसत कारिक्षितर में उन्नती और प्रगती के अउसर भी इनको प्राप्त हो और अधिक से अधिक लोगों को शियर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस समय आपकी सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्धी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भरुपूर सदुपयोग करे रिस्तेदारों तथा संबंदियो समाप्त हो जाएगी भाईयों तथा मित्रों से वेचारिक मधवेद उत्पन नहो सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शु जान बढ़ेगा राजनितिक संपर्क आपके लिए कुछ शुप अउसर भी प्रदान करेंगे नए वाहन के खरीदने संबंदी योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया हुआ है तो वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा विद्यार्थि करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिन्दगी से हट करके दिन चरिया में कुछ नयापन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानशिक व शारीरिक ठकावट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रबाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे अर्थ करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्यपूर्ण तथा उच्पदासीन व्यक्तियों के साथ आपका समय व्यतित होगा इससे आपके मान संब्यान में व्रद्दी होगी तथा नई उपलब्दी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक् के महत्यपूर्ण काम करने से पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करें जरासी चूक आपके लिए परिशानी का कारण बन सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद खूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलद को जो है अधिक समय व्यतित होगा आर्थिक स्थिती बहतर रखने के लिए बजट बना कर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नई नोकरी या नए काम की आप शुरुवात कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे व प्रापर्टी से संबंधित रुके हुए काम आपके पक्ष में हो जाएंगे और फैसला आपके पक्ष में आएगा जैसे आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी रिस्तेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी प्राप्ति विदियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी आ हरी घांस खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अं प्राप्त होगी घर में कोई शुप्त तथा में अंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी तथा रिस्तवदारों की आबा जाही आपके घर में बने रहे में चावल का डान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की धार्मिक संस्थाओं के साथ सेवा संबंधी कारियों में रूची ल बना रहें तो कुछ समय के लिए इस्तगित आपको करना चाहिए और आर्थिक मामले अभी पूर्वहित रहेंगे अनावश्यक खर्चों पर कटोदी करें तथा धैर ये बना करके रखे और कर्ज यदि आप लेने जा रहे हैं तो उसको भी आपको कुछ दिनों के लिए रो राशी की आपको शारीरित था मानसिक शुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक गति विदियों में कुछ समय व्यतीत करना होगा प्रापर्टी था वाहन की खरित फरोक्त संबंदी योजना आप बना सकते हैं और घर का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किसी व्यक्ति विशेश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन नहों सकता है ध्यान रखे साउधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए अनुभव होगी और पढ़ाई के लिए जो बच्चे महनक कर रहे हैं उनको मनोवांचित परिणाम की प्राप्ति होगी जिससे उनका होसला और आत्मेश्वास और अधिक बढ़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाईची खाना आपके लिए करते हैं कुम्पराशी की इस समय ग्रह गोचर आपके मनोबल तथा आत्म इश्वास को बढ़ाएंगे सामाजिक रूप से मान सम्मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी आपको उपलबधियां प्राप्त होगी सुम्मेतव आदर्श बना करके रखना अति आवश्यक है आर् आप लगन तथा एकाग रिचित और महनत से यदि काम करेंगे तो आगे चल करके नए कार्य से आपको अच्छा फाइदा होगा उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समय वितित करेंगे इससे आपको खुश शुफलदाई साबित होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा तो मित्रो यह बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ज्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अध और लिए पताए हमने आपको को अही होंग हमने आपको को अधिक राशी ज्यान चाताब जाज़ को अधिक से अधिक से अधिक से अधिक साई।